नमस्कार आप देख रहे हैं दर्बंगा लाइव नीव्ज बिहार में होने वाले विधानसवा चुनाफ से ठीक पहले केंदर सरकार ने कई योजनाओं की सौगात देनी सुरू कर दी है इसी कर्म में सुकरवार को पर्दामांत्री नेमोदी ने मितलांचल को जोड़ने वाली कोशी रेल महासेतू का उठगातन किया इसके अलावा पीम मोदी ने समस्तिपूर मंदल की कई योजनाओं का उठगातन किया और सुपाल से आसनपूर कुवाहा दीमो ट्रेन के परिचारन को भी हर जहन्टी दिखाई पीम नेमोदी ने आज कोशी महासेतू देश को समर्पित किया लेकिन इसके बाद भी मितलांचल के से जुड़ने में कुछ और दिन का इंतजार करना पढ़ सकता है सुपाल से सराइगाट होते हुए कोशी महासेतू से होकर ट्रेन आसनपूर कुवाहा हौल तक चलेगी आसनपूर कुवाहा हौल से जहन्जारपूर रेलवे स्टेशन तक कारी परगती पर है इन दोनों स्टेशनों के करीब पांच और छोटे पूल का निर्मान किया जाना है इस कारी को पूरा होते ही कोशी से मितलांचल का दरभंगा श्टेशन जुड़ जाएगा पूल नहीं होने के कारण अभी तक कोसी से मिठलाइचल जाने के लिए करीब 300 किलोमेटर की दूरी टेन से तैक करने परती है कोसी महासेतु और बलुहा पूल बनने के बाद सरक मार से कोसी और मिठलाइचल का मिलन हो जाएगा अभी निर्मली से सराइगाड तक का सफर दर्भंगा समस्ति पूल खरगाडिया मांसी सहरसा होते हुए 298 किलोमेटर का सफर है पूल की निर्मान से 298 किलोमेटर की दूरी मातर 22 किलोमेटर में सिमट जाएगी कोसी महासेतु जो करेगा 86 सालों के बाद मिठला और कोसी क्षेत्र के मिलन को संभव ये जोड़ेगा निर्मली और सराइगड को इसकी कुल लागत है 516 करोण रुपए सहरसा से कोसी रेल महासेतु होते हुए आसनपूर कुपहा के बीच ट्रेन सेवा का उधगाटन हाजीपूर घोसवर वैशाली नई रेल लाइन विश्व का प्रथम गणराज्य वैशाली पाएगा स्थान रेल मानचित्र पर और मिलेगा परेटन को बढ़ावा इसलामपूर नटेसर नई रेल लाइन रेल लाइन गुजरेगी खुदागज, हरसिंगरा और कटारी स्टेशन होकर गौतम बुद्ध से जुड़े ये पवित्र स्थान आएंगे रेल मानचित्र पर और होंगे बुधिस्ट रेल सरकित में शामिल मुजफफरपूर सीतामढ़ी रेल मार्क, कटिहार न्यू जल्पाइगुडी रेल मार्क, ये नौथीस्टन स्टेट्स का गेटवे है, जैनगर दर्भंगा समस्तिपूर, समस्तिपूर खगड़िया रेल मार्क, शिबनारायणपूर भागलपूर रेल मार्क, बढ़ेगी रेल गारियों की रफ्ता करनौती बख्तियारपुर लिंक बाइबास तथा बाढ़ और बख्तियारपुर के बीच तीसरी लाइन लागत 240 करोड रुपए ये सालाना 10 मिलियन टन कोईली की अवशकता वाले NTPC बाढ़ के मेगा पावा प्लांट में कोईले की निर्बाध आपूर्ती को सुनिश्चित करेगी 150 साल पुराने क्यूल रेलपुल के समाना अंतर नए क्यूल रेलपुल का निर्मा और इसके याड का अत्याधुनिक इलेक्ट्रोनिक इंटरलॉकिंग द्वारा री मॉडलिंग लागत 86 करोड रुपए मॉजूदा 150 साल से अधिक पुराने रेलपुल के समाना अंतर नए रेलपुल का निर्मा इससे होगा पटना भागलपुर, पटना देवघर, गया भागलपुर रेलमार्गों पर यातायात सुगम महत्वपुर्ण शहर लखी सराय को मिले नए प्लेटफॉर्म साथ ही अब 304 रूट के साथ क्यूल लखी सराय याड हुआ अत्याधुनिक इलेक्ट्रोनिक इंटरलॉकिंग प्रनाली से लैस इलेक्ट्रिक लोकोमोटिव शेड बरॉनी इसमें अत्याधुनिक इलेक्ट्रिक इंजिनों का होगा अनुरक्षन जिनसे मिलेगी बिहार में चलने वाली ट्रेनों को रफ्तार बिहार की तस्वीर बदल रही है तेजी से और भारतियर रेल कर रहा है इसमें महत्वपोन योगदाव तभी तो COVID-19 के मुश्किल समय में देश भर से बिहार लोटे प्रवासी मज़़ूरों को इन परियोजनाओं ने दिया रोजगार का अवसर जिसके कारण ये इतनी जल्दी हो सकी पूरी है इन प्रोजेक्ट्स के कारण खुल रही है चहुं और विकास की नई राहें और बिहार बढ़ाएगा कदम आत्मनिर्भर भारत की ओर आज इन सभी परियोजनाओं को प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी कर रहे हैं राष्ट को समर्व साथ ही वे विद्यूतिक्रित रेलमार्ग पर परिचालन भी करेंगे शुरू हम सभी के प्रेणा स्रोत माननिय प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी से साथर अनरोध है कि नौ निर्मित कोसी रेल महासेतू, नौ निर्मित विद्यूत लोकोशेड वरावने, नौ विद्यूतिक्रित रेलमार्ग, समस्तिपूर दरभंगा जैनगर रेलखंड, समस्तिपूर खगडिया रेलखंड, शीव नारायनपूर भागलपूर रेलखंड सीता मड़ी मुजफर पुल रेलखंड करनोती लिंक बाइपास और बाढ़ बक्तियारपुर लिंक के बीच नौ निर्मित तीसरी लाइन नौ निर्मित क्यूल सेतू और लखी सराय क्यूल इलेक्ट्रोनिक इंटरलॉकिंग नौ निर्मित रेलमार्ग सुपावल सरायगण आसनपूर कुपहा रागोपूर नौ निर्मित रेलमार्ग हाजीपूर वैशाली नौ निर्मित रेलमार्ग इसलामपूर नटेसर नौ विदुती कृत रेलमार्ग कठ्याग न्यू जल्पाई गोडी नौ विद्युती कृत रेल मार्क सीता मड़ी मुजफर पूर को अपने कर कमनों द्वारा रिमोट बटन दबा कर राष्ट को समर्पित करें माननिय प्रधान मंत्री जी नौत कर को अपने कर राष्टू झाल सकती। माननी ये प्रधान मंत्री जी से पुनह सादर निवेदन है कि रेल मार्गों, सुपाल, सरायगर्ड आसनपूर कुपहार रागोपूर हाजीपूर वैशाली, इसलामपूर नटेसर कटिहार, न्यू जल्पाई गुडी सीतामडी मुजफर फुर पर हरी जंडी दिखा कर ट्रेन सेवा को शुभारम करें माननी ये प्रधान मंत्री जी करेंशनर आसके वार्धी इसला ने साल करेंशनर वार्धा करा दूएर्धा झाल, सका ये हाझ्णनर, थिरुछ नहें करेंशनर, थिरुछ जाती, अई गल्गों, सुपार्धा माननीय प्रधान मंत्री जी से सादर निवेदन है कि इस गौरव शाली आउसर पर अपने प्रेरक उद्बोधन से हम सभी को अनुग्रहित करें माननीय प्रधान मंत्री जी बिहार के राजपाल स्रीफागु चौवान जी बिहार के मुख्यमंत्री शिमान नितीज जी केंद्रिय मंत्री मंदल के मेरे सहयोगी पियुष गोएल जी रविशंक प्रसाज जी गिर्राज सें जी नित्यानन राय जी सुष्री देवासरी चौदरी जी बिहार के उपमुख्यमंत्री भाई सुषिल जी अन्य मंत्री गण सांसद और विधायक गण और तकनिक के माध्यम से जुड़े बिहार के मेरे प्यारे भाईयों और बहनों साथिवाज बिहार में रेल कनेक्टिविटी के ख्षेत्र में नया इतिहास रचा गया है कोशी माहसेतू और क्यूल ब्रिज के साथ ही बिहार में रेल यातायात रेलवे के बिजली करन और रेलवे में मेकिन इंडिया को बढ़ावा देने नए रोजगार पैदा करने वाले एक दर्जन प्रोजेक्ट का आज लोकारपन और शुभारंब हुआ है लगबग तीन हजार करोड रुपिय के इन प्रोजेक्ट से बिहार का रेल नेट्वर्क तो ससकत होगा ही पस्चिम बंगाल और पुर्वी भारत की रेल कनेक्टिविटी भी मजबूत होगी बिहार सहीत पुर्वी भारत के करोडों रेल यात्रियों को मिलने जा रही इन नई और आधुनिक स्विज़ाओं के लिए मैं आज सब को बहुत बहुत बधाई देता हूँ सात्यों बिहार में गंगाजी हो, कोसी हो, सोन हो नदियों के विस्तार के कारण बिहार के अनेक हिस्से एक दूसरे से कटे हुई रहे हैं बिहार के करीब करीब हर हिस्से के लोगों की एक बड़ी दिक्कत रही है नदियों की वजह से होने वाला लंबा सफर जब नितिश जी रेल मंत्री थे जब पास्वान जी रेल मंत्री थे तो उन्होंने भी इस समस्या को दूर करने के लिए बहुत प्रयास किया था लेकिन फिर एक लंबा समय वो आया जब इस दिशा में ज़्यादा कामी नहीं किया गया ऐसे में बिहार की बिहार के करोडों लोगों की इस बड़ी समस्या के समाधान के संकल्प के साथ हम आगे बढ़ रहे हैं पिछले पांट-छे साल में एक के बाद एक इस समस्या के हल की तरफ तेजी से कदम आगे बढ़ाए गए हैं साथियों चार वर्ष पहले उत्तर और दक्षिन बिहार को जोडने वाले दो महा से तू एक पटना में और दूसरा मुंगेर में शुरू किये गए थे इन दोनों रेल पुलों के चालू हो जाने से उत्तर विहार और दक्षिन बिहार के बीच लोगों का आना जाना आसान हुआ है खास कर उत्तर विहार के ख्षेत्र जो दसकों से विकास से बंचित थे उन्हें विकास के लिए नई गती मिली है आज मिथिला और कोशिक शेत्र को जोडने वाला महा सेतू और सुपोल आसनपूर कुफार रेल रूट भी विहार वास्यों की सेवा में समर्पित है साथियों लगबग साटे आठ दसक पहले भूकम की एक बीशन आपदा ने मिथिला और कोशिक शेत्र को अलग थलक कर दिया था आज ये संयोगी है कि कोरणा जैसी वाइस्ट्विक महामारी के बीच इन दोनों अंचलों को आपस में जोडा जा रहा है मुझे बताया गया है कि इसके आखरी चरण के कार्यों में दूसरे राज्यों से आए स्रमिक साथियों ने भी बहुत सहयोग किया है वैसे ये महा सेतू और ये प्रोजेक्ट स्रद्धे अटल जी और नितिश बाबु का ड्रीम प्रोजेक्ट भी रहा है जब 2003 में नितिश जी रेल मंत्री थे और स्रद्धे अटल जी प्रधान मंत्री तब नई कोशी रेल लाइन परियोजना की परिकल्पना की गई थी इसका उद्देश यही था कि मिथिला और कोशी खेत्र के लोगों की दिक्कतों को दूर किया जाए इसी सोच के साथ 2003 में अटल जी द्वारा इस परियोजना का सिलान्यास किया गया था लेकिन अगले वर्ष अटल जी की सरकार चली गई और उसके बाद कोशी रेल लाइन परियोजना की रप्तार भी उतनी ही धीमी हो गई अगर मिथिदान्चल की फिक्र होती बिहार के लोगों की दिक्कतों की फिक्र होती तो कोशी रेल लाइन परियोजना पर तेजी से काम हुआ होता इस दोरान रेल मंत्राले किसके पास था किसकी सरकार थी इसके विस्तार में मैं नहीं जाना चाहता लेकिन सच्चा यही है कि जिस रप्तार से पहले काम हो रहा था अगर उसी रप्तार से 2004 के बाद भी काम हुआ होता तो आज का यह दीन पताने कब आता कितने साल लग जाते कितने दसक लग जाते हो सकता है पीडियां बिच जाते लेकिन द्रड निश्चय हो नितिश्जी जैसा सहयोगी हो तो क्या कुछ सम्भव नहीं है मिट्टी रोकने के लिए आदूनिक टेकनोलोजी का इस्तिमाल करते हुए सुपोल आशनपूर कुपहा रूट पर कामपूरा किया गया है साल दोजार सत्रा में जो बीशन बाड़ आई थी उद्दवरान हुए नुकसान की भरपाई भी इस दवरान की गई है आखिरकार कोशी महासेतु और सुपोल आशनपूर कुपहा रूट बिहार के लोगों की सेवा के लिए तयार है सात्यों आज कोशी महासेतु होते वे सुपोल आशनपूर कुपहा के बीच ट्रेन सेवा सुरू होने से सुपोल अररिया और सहरसा जिले के लोगों को बहुत लाब होगा यही नहीं इससे नौर्थिस के साथियों के लिए एक वैकलपिक रेल मार्ग भी उपलब्द हो जाएगा कोशी और मिथिला क्षेत्र के लिए यह महासेतु सुवीदा का साधन तो है ही यह इस पूरे क्षेत्र में ब्यापार, कारोबार, उद्योग, रोजगार को भी बढ़ावा देने वाला है साथियों, बिहार के लोग तो इसे भली भाती जानते हैं कि बर्तमान में निर्मल इसे सराइगड का रेल सफर करीब करीब तीन सो किलिमेटर का होता है इसके लिए दर्भंगा, समस्तिवपूर, खगडिया, मांसी, सहरसा यह सारे रास्तों से होते हुई जाना पड़ता है अब वो दिन ज्यादा दूर नहीं जब बिहार के लोगों को तिन सो किलिमेटर की यह यात्रा नहीं करनी पड़ेगी तिन सो किलिमेटर की यह दूरी सिर्फ बाइस किलिमेटर में सिमण जाएगी आठ गंटे की रेल यात्रा सिर्फ आदे गंटे में ही पुरी हो जाय जिक करेगी यानि सफर भी कम, समय की भी बचत और बिहार के लोगों के धन की भी बचत होगी साथियों कोशी महासेतु की हर तरफ क्यूल नदी पर नई रेल इलेक्ट्रोनिक इंटर लॉकिंग की सुविदा शुरू होने से इस पूरे रूट पर सुविदा और रप्तार दोनों बढ़ने वाली है इस नए रेलपुल के निर्वान से जाजा से पंडित दिंदाल उपाद्याय जंक्षन तक में लाइन पर सौ सबासो किलोमेटर प्रती घंटा की गती से अब ट्रेन चल पाएगी इलेक्ट्रोनिक इंटरल लॉकिंग के चालू होने से हावडा दिल्ली मेंल लाइन पर ट्रेनों के आने जाने में आसानी होगी अनावश्यक देरी से राहत मिलेगी और रेल यात्रा अधिक सुरक्षित होगी साथियों बिते छे साल से भारतिय रेल को नए भारत की आकांशाओं और आत्मन निर्भर भारत की अपेक्षाओं के अनुरूप ढालने का प्रयास किया जा रहा है आज भारतिय रेल पहले से कहीं अधिक स्वच्छ है आज भारतिय रेल के ब्रॉडगेज रेल नेट्वर्क को मानव रहीत फाटकों से मुक्त कर पहले से कहीं अधिक सुरक्षित बनाया जा चुका है आज भारतिय रेल की रफ्तार तेज हुई है आज आत्मंदेर भरता और आधुनक्ता की प्रतीक बंदे भारत जैसी भारत में बनी ट्रेने रेल नेट्वर्क का हिस्सा होती जा रही है आज देश के अंचुए हिस्सों को रेल नेट्वर्क के साथ जोडने की रेल मारगों के चौड़ी करण और बिजली करण की ववस्ता का तेजी से विस्तार हो रहा है साथियों रेल वे के आदूनी करण के इस व्यापक प्रयास का बहुत बड़ा लाब बिहार को और पूरे पूर्वी भारत को मिल रहा है बीते कुछ सालों में मेकिन इंडिया को बढ़ावा देने के लिए मधेपुरा में इलेक्ट्रिक लोको फैक्टरी और मढ़ोरा में डीजल लोको फैक्टरी स्थापित की गई इन दोनों परियोजनाओं से बिहार में लगभग चब्वालीस हजार करोड रुप्य का निवेश हुआ है इस सुनकर हर बिहार वासी को गवरव होगा कि आज बिहार में बारा हजार होर्स पावर के सबसे शक्ति साली विद्यूत इंजन बन रहे है बरोनी में बिजली के इंजनों के रखरखाव के लिए बिहार का पहला लोको शेड़ भी काम करना शुरू कर चुका है बिहार के लिए एक और बड़ी बात ये है कि आज बिहार में रेल नेटवर्क के लगबग 90 प्रतिश्द हिस्से का बिजली करन पुरा हो चुका है बीते छे साल में ही बिहार में तीन हजार किलोमेटर से अधिक के रेल मार का बिजली करन हुआ है आज इसमें पांच और प्रोजेक्ट जुड़ गए है साथियों बिहार में जिस तरह की परिसित्यां रही है इसने यूज के प्रस्तुत करता है सिटी सेंटर दा कम्प्लीट मल्टी ब्रांड में स्वेर शोरूम सुभास चौक दरभंगा ली एक सक्लूसिव शोरूम सुभास चौक और दैने कॉमी तांजीन न्यूस पेपर दरभंगा